हेलो दोस्तों, स्वागत है Study with Ritesh चैनल के इस प्राइवेट क्लासेस में। दोस्तों, आज से मैं मैथ्स के कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक्स स्टार्ट कर रहा हूँ, जो कि आपके paramedical और paramedical डेंटल के एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाले हैं। जैसा कि आप सभी बच्चे जानते हैं कि आपके मैथ्स से, आपके एग्ज़ाम में मैथ्स से पंद्रह क्वेश्चंस बच्चों पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये पंद्रह क्वेश्चंस किस टॉपिक से पूछे जाते हैं, उन सभी टॉपिक्स को मैं कवर करूंगा, ठीक है। और ये क्लासेस जो रहेगी ये प्राइवेट क्लासेस रहेगी, यानी इस क्लास का लाभ केवल वही बच्चे उठा सकते हैं जो हमारे पेड कोर्सेज से जुड़े हुए हैं, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों चलिए अब हम लोग आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो आज की जो क्लास रहने वाली है वो रहेगी परसेंटेज की, ठीक है। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि परसेंटेज का मतलब क्या होता है, यानी प्रतिशत का अर्थ क्या होता है, ठीक है। तो देखिए बच्चों, प्रतिशत का अर्थ होता है प्रति सैकड़ा। ध्यान दीजिएगा, प्रतिशत का अर्थ क्या होता है, प्रति सैकड़ा, या इंग्लिश में इसे हम लोग बोल सकते हैं पर हंड्रेड, ठीक है। ध्यान देना, बहुत अच्छा लगेगा, बहुत मज़ा आएगा आज की क्लास में। तो परसेंटेज यानी प्रतिशत का अर्थ ही होता है प्रति सैकड़ा, या इंग्लिश में पर हंड्रेड जिसे बोल सकते हैं। अब देखिए, या फिर इसको ऐसे भी बोल सकते हो, अतः प्रतिशत वह भिन्न है जिसका हर सौ तथा अंश कोई भी संख्या हो सकती है। अब देखिए यहाँ पे कहना क्या चाह रहा है कि जैसे मान लीजिए यहाँ पर मैं एक संख्या ले लेता हूँ दस, ठीक है, और इसमें मैं प्रतिशत लगा देता हूँ, ठीक है। तो अब बताइए इतने को आप लोग कैसे सॉल्व करते थे? आप लोगों ने एट नाइन्थ टेंथ में पढ़े हो ना, तो अब इतने को आप लोग क्या करते थे? तो देखिए यहाँ पर दस लिख देते थे। अब इस प्रतिशत को हटा देना होगा, तो प्रतिशत को जब हटा दीजिएगा तो ये बट्टा में सौ आ जाएगा, ठीक है। तो यही चीज़ कहा गया है बाबू कि प्रतिशत वह भिन्न है जिसका हर सौ, ये क्या है, हर है, और ये क्या होता है बच्चों, अंश होता है। इंग्लिश में अंश को क्या कहते हैं, न्यूमरेटर, न्यूमरेटर कहते हैं। और हर को क्या कहते हैं बच्चों, डिनोमिनेटर कहते हैं, डिनोमिनेटर कहते हैं। इतना तो पढ़े ही हो, इसको न्यूमरेटर अंश को और हर को डिनोमिनेटर कहते हो, ठीक है। तो यही चीज़ कहा गया है कि प्रतिशत वह भिन्न है जिसका हर, हर क्या होगा, सौ होगा, तथा अंश कोई भी संख्या हो सकती है। यहाँ पे कोई भी, जैसे यहाँ पे तो अभी दस है, अब जैसे मान लीजिए यहाँ पर मैं एक्स प्रतिशत लिख देता हूँ, तो आप लोग क्या कीजिएगा, इसको कैसे सॉल्व कीजिएगा, तो एक्स लिख दीजिएगा और प्रतिशत को हटा देना होगा और बट्टा में सौ आ जाएगा, ठीक है। आ रहा है समझ में। इसी तरह से देखिए हाँ, इसी तरह से बहुत से ऐसे परसेंटेज हैं, बहुत सी संख्या ऐसी है जिसका डायरेक्ट आपको याद कर लेना होगा। जैसे मान लीजिए यहाँ पर 25% मैं लिख देता हूँ, तो आपको मालूम होना चाहिए कि 25% का जो फ्रैक्शनल वैल्यू होता है वो वन बाई फोर होता है, ठीक है। कैसे? तो देखिए यहाँ पे 25 है, 25 है ना यहाँ पे। अब इस परसेंटेज को हटाओगे तो बट्टा में क्या आएगा, 100 आ जाएगा। तो काट दीजिए, देखिए 25 चौके कितना होता है, 100 होता है, यानी वन बाई फोर हो जाएगा ये। आ रहा है समझ में? इसी तरह से जैसे मान लीजिए यहाँ पर आप लोग लिख देते हैं तीस परसेंटेज, ठीक है, तीस प्रतिशत जैसे मैंने लिख दिया, तो अब देखिए तीस लिख देना है आपको। अब देखिए प्रतिशत हटाओगे यहाँ पे तो बट्टा में सौ आ जाएगा, याद रखना बट्टा में सौ आ जाएगा। तो देखिए तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, तो क्या आया, तीन बट्टा दस आया। आया कि नहीं आया, है ना। चलिए इसी तरह से आप लोग बनाकर दिखाइए, तो दो तीन मैं और देता हूँ। जैसे यहाँ पे साठ प्रतिशत हो गया, इसका फ्रैक्शनल वैल्यू बताइए। पचहत्तर प्रतिशत हो गया, इसका फ्रैक्शनल वैल्यू बताइए जल्दी से। नब्बे प्रतिशत हो गया, इसका फ्रैक्शनल वैल्यू बताइए। तो देखिए साठ प्रतिशत है, अगर आपको फ्रैक्शनल वैल्यू याद नहीं है तो निकाल लीजिए। जैसे साठ लिख देना है, अब भैया प्रतिशत जो देख रहे हो ना, इस प्रतिशत को हटा दीजिए तो बट्टा में क्या आ जाएगा, सौ आ जाएगा। अब एक जीरो से एक जीरो काट दीजिए। अब देखिए छः बटा दस है, तो अभी भी ये कट जाएगा, दो के पार से कट जाएगा तीन बार में, ये दो के पार से पाँच बार में कट जाएगा, यानी यहाँ से कितना आया, तीन बटा पाँच आया, तीन बटा पाँच आया ना, हाँ तीन बटा पाँच आया। इसी तरह पचहत्तर प्रतिशत, तो यहाँ पे पचहत्तर लिखिए, है ना, यहाँ पे पचहत्तर लिख दीजिए और प्रतिशत को हटाइएगा तो बट्टा में सौ जुड़ जाएगा। अब काट दीजिए, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ, यानी कितना आ गया फ्रैक्शनल वैल्यू इसका, तीन बट्टा चार आ गया, आ रहा है ना। अब इसी तरह ये नब्बे प्रतिशत है, तो यहाँ पे नब्बे लिख दीजिए और प्रतिशत हटाइएगा तो बट्टा में सौ आ जाएगा। तो, तो देखिए एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, यानी कितना आ गया, नौ बट्टा दस आ गया। आ रहा है समझ में? तो इसी तरह से बच्चों आप लोग फ्रैक्शनल वैल्यू याद कर सकते हो या निकाल भी सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी, ठीक है। चलिए इसी तरह से देखिए, तो अगर मैं ये लिख देता हूँ छः पूर्णांक एक बटा चार प्रतिशत, six integer, six integer one by four percentage, इसका फ्रैक्शनल वैल्यू क्या होगा बताइए, बताइए इसका वैल्यू क्या होगा, इसका फ्रैक्शनल वैल्यू क्या होगा। तो देखिए हम लोग क्या करते थे, पहले फोर में सिक्स से गुना कीजिए, कितना हो जाएगा छः चौके चौबीस, और फिर इसमें एक इसको जोड़ दीजिए तो कितना हो जाएगा पच्चीस, तो ये आ जाएगा पच्चीस अपॉन में फोर। अब देखिए अभी भी परसेंटेज है, समझ में आ रहा है, अभी भी परसेंटेज है, तो परसेंटेज को हटाइएगा तो यहाँ पे बटा में सौ आ जाएगा। वही चीज़ है, बट्टा में आता था ना, तो बट्टा में सौ कर देना है। तो देखिए इसको काटिए, पच्चीस चौके सौ, तो क्या बचा एक बटा चार गुने चार, यानी एक बटा सोलह। आ रहा है समझ में बच्चों, आ रहा है ना। चलिए इसी तरह से अगर मैं ये लिख दूं सैंतीस पूर्णांक एक बटा दो प्रतिशत, इसका फ्रैक्शनल वैल्यू बताइए तो, बिल्कुल फास्ट, बिल्कुल फास्ट। तो जैसे अभी मैंने क्या कहा था, ये दो है ना, तो पहले दो में सैंतीस से गुना कीजिए, कितना हो जाएगा, सैंतीस दूनी चौहत्तर। अब इस चौहत्तर में एक से एक को जोड़ दीजिए, अब इस चौहत्तर में एक को जोड़ दीजिए, कितना हो जाएगा, पचहत्तर। तो पचहत्तर बटा दो लिख देना है, पचहत्तर बटा ये नीचे दो है ना, तो पचहत्तर बटा दो लिख देना है। अब प्रतिशत का खेला ख़त्म करना है बच्चों, तो प्रतिशत का खेला ख़त्म कीजिएगा तो बट्टा में सौ आ जाएगा ना, बट्टा में सौ आ जाएगा, तो यहाँ पे सौ कर देना है। अब देखिए पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ, तो यहाँ से देखिए तो क्या आया, ये तीन बचा और ये दो और गुने चार यानी आठ, तो तीन बटा आठ। आ रहा है समझ में कि नहीं आ रहा है, बोलिए, आ रहा है ना? तो ये सब बेसिक चीज़ें थी, ठीक है। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चंस के ऊपर। आ गया समझ में? बस आपको इतना जान लेना है, जैसे मान लीजिए, फिर से मैं बता देता हूँ, जैसे मान लीजिए यहाँ सत्तर प्रतिशत है, ठीक है, मैं लिखता हूँ, तो यहाँ पे बच्चों प्रतिशत को हटा देना होता है हमको, ठीक है। तो यहाँ पे सत्तर लिख दीजिएगा और जब प्रतिशत को हटाइएगा ना तो बट्टा में सौ आ जाता है। तो अब इसको सॉल्व कर लीजिए, एक जीरो से एक जीरो काट दीजिए तो कितना आया, सात बट्टा दस आ जाएगा। आ रहा है समझ में? ठीक है। चलिए अब यहाँ पर कुछ और चीज़ें आप लोग जान लीजिए। देखिए एक चीज़ हमेशा याद रखना, कोई भी चीज़, कोई भी वस्तु, दुनिया की कोई भी वस्तु, कोई भी चीज़ है ना, अपने आप में कितना प्रतिशत होती है, तो हंड्रेड प्रतिशत होती है। यानी आप लोग भी खुद अपने आप में कितने परसेंटेज हो, हंड्रेड परसेंट हो। अपने आप में सभी बच्चे हंड्रेड परसेंट होते हैं ना जी, है ना। अब ये तो कोई नहीं बोलता ना कि भाई मैं बुरा हूँ या मैं इतने परसेंट का हूँ, सब तो भाई अपने आप में फुलफिल हैं, सब अपने आप में हंड्रेड प्रतिशत हैं, है ना। तो दुनिया की हर एक वस्तु अपने आप में हंड्रेड परसेंट होती है, ठीक है। तो जब भी क्वेश्चन में बोले कि किसी भी वस्तु में बीस प्रतिशत की वृद्धि कर दी जाती है, तो देखिए कोई भी चीज़ अपने आप में हंड्रेड प्रतिशत होती है। अगर बोलेगा कि बीस प्रतिशत की वृद्धि कर दी जाती है तो इसी में प्लस बीस प्रतिशत कर देना होगा आपको, तो कितना हो जाएगा, एक सौ बीस प्रतिशत हो जाएगा। आ रहा है समझ में? अगर बोले कि किसी भी वस्तु में तीस प्रतिशत की कमी कर दी जाती है, ध्यान से समझना, तीस प्रतिशत की कमी कर दी जाती है, तो आप लोग इसी हंड्रेड परसेंटेज में माइनस तीस प्रतिशत कर दीजिएगा, तो कितना हो जाएगा, ये सत्तर प्रतिशत हो जाएगा। आ रहा है कि नहीं आ रहा है समझ में? अगर वृद्धि कहेगा तो आपको सौ प्रतिशत में उस वैल्यू को ऐड कर देना होगा जितना बोला गया होगा क्वेश्चन में। जैसे मान लीजिए मैं बोलता हूँ किसी वस्तु में पचास प्रतिशत की वृद्धि कर दी गई, तो बताइए तो, तो कोई भी वस्तु होगी वो अपने आप में हंड्रेड परसेंट होगी। अब उसमें क्या किया गया है, पचास प्रतिशत वृद्धि किया गया है, तो यानी प्लस में क्या हो जाएगा, पचास प्रतिशत हो जाएगा। यानी अब इसको जोड़ दो तो कितना हो जाएगा, वो डेढ़ सौ प्रतिशत हो जाएगा। आ रहा है समझ में? अगर मैं बोलूँ किसी वस्तु में बीस प्रतिशत की कमी कर दी गई, तो बीस प्रतिशत की कमी की गई यानी वो वस्तु पहले अपने आप में सौ प्रतिशत का था, अब उसमें बीस प्रतिशत की कमी की गई यानी माइनस बीस कर देना है, तो कितना आ जाएगा, अस्सी प्रतिशत आ जाएगा। आ रहा है समझ में? देखिए दोस्तों, ये वीडियो मैं रात को शूट कर रहा हूँ, हो सकता है कि आपको आ, मेरे तरफ से बैक नॉइजी कुछ कुछ सुनाई दे, तो इसके लिए मैं क्षमा माँगता हूँ आप लोगों से, ठीक है। आप लोग उस पर आ, ध्यान मत दीजिएगा, उन सब चीज़ों को इग्नोर कीजिएगा, ठीक है। हाँ, तो इतना आ गया समझ में बच्चों। चलिए, जैसे मान लीजिए यहाँ पर मैं डेढ़ सौ प्रतिशत लिख देता हूँ, डेढ़ सौ प्रतिशत, तो इसको कैसे सॉल्व करोगे? तो मान लीजिए डेढ़ सौ लिख लीजिएगा, अभी प्रतिशत है, प्रतिशत को हटाइएगा तो बच्चों बट्टा में सौ आ जाता है, तो काटिए एक जीरो से एक जीरो। अब देखिए पाँच के पार से चला जाएगा तीन बार में, ये पाँच के पार से दो बार में, यानी तीन बटा दो आ जाएगा फ्रैक्शनल वैल्यू उसका। आ रहा है कि नहीं आ रहा है समझ में? आ रहा है ना? तो चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चंस की तरफ। अब हम लोग क्वेश्चंस करेंगे, ओके। चलिए बच्चों देखिएगा, ये टाइप वन है, टाइप वन कर दीजिएगा। और टाइप वन का, टाइप वन क्या है, प्रतिशत कमी पर आधारित प्रश्न है ना, प्रतिशत कमी पर आधारित प्रश्न है। क्वेश्चन है, एक पुस्तक का अंकित मूल्य क्रय मूल्य से बीस प्रतिशत कम है, बताइए उसे कितने प्रतिशत अधिक में बेचा जाए कि ना लाभ हो ना हानि। ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको मैं ट्रिक के माध्यम से बताऊंगा, ठीक है। तो देखिए शुरू में क्या बोला है कि 20 प्रतिशत कम है, यानी किसी भी पुस्तक का जो अंकित मूल्य है वो क्रय मूल्य से कितना प्रतिशत कम है, 20 प्रतिशत कम है। और देखो क्वेश्चन भी क्या है, क्वेश्चन का टाइप ही है प्रतिशत कमी पर आधारित, यानी शुरू में आपको प्रतिशत कम दे देगा और उसके बाद क्या बोलेगा कि कितने प्रतिशत अधिक में बेचा जाए, यानी एक तरफ कम और उसके बाद जो है अधिक के बारे में पूछेगा। तो कैसे बनाओगे, तो इसको याद रखना है ये टाइप। अगर प्रतिशत कमी पर आधारित प्रश्न रहेगा तो यहाँ पे दे देगा कि इतना प्रतिशत कम है और उसके बाद पूछ लेगा कि कितना प्रतिशत अधिक में बेचा जाए, है ना, या कितना प्रतिशत अधिक हो जिससे लाभ होगा या हानि होगा, ऐसा करके कुछ पूछ लेगा। यानी एक तरफ कम देगा तो एक तरफ जो है अधिक के बारे में पूछ लेगा। तो क्या करना है, सिंपली कुछ नहीं करना है, ये बीस प्रतिशत देख रहे हो ना, इसको चुपचाप लिख देना है यहाँ पे, ठीक है। और अपॉन में अब क्या बोला है बच्चों, देखो तो बीस प्रतिशत कम है, कम की बात की गई है। अभी मैं क्या बताया हूँ थोड़ी देर पहले, अगर कोई भी चीज़ कहता है कि बीस प्रतिशत कम है, यानी कोई भी चीज़ अपने आप में हंड्रेड परसेंट होती है, अब बीस प्रतिशत कम बोल रहा है यानी माइनस बीस प्रतिशत कर देना है, तो कितना आ जाएगा, अस्सी प्रतिशत आएगा ना, आएगा कि नहीं आएगा। तो अस्सी को लिख देना है यहाँ पे बटा में और गुना में सौ कर देना है। देखिए काटिए एक जीरो से एक जीरो, अब दो चौके आठ हो जाता है और फिर इस सौ के पाड़ा सौ को काट दीजिए, चार के पाड़ा से पच्चीस बार में चला जाएगा तो कितना आ जाएगा पच्चीस। तो पच्चीस प्रतिशत जो है, हाँ पच्चीस प्रतिशत उसे अधिक में बेचा जाना चाहिए, ठीक है, जिससे उसको ना लाभ हो ना हानि हो। आया समझ में? ये बहुत अच्छा ट्रिक है। जैसे मान लीजिए अब सेकंड नंबर क्वेश्चन है, रहीम की ऊंचाई करीम की ऊंचाई से पचास प्रतिशत कम थी, तो ज्ञात कीजिए करीम रहीम से कितना प्रतिशत अधिक है या ऊंचा है। हाँ, कितना प्रतिशत अधिक ऊंचा है। देखिए ऐसे क्वेश्चंस बच्चों बहुत पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो अभी मैं क्या बताया आप लोगों को, क्या करना है बताइए, क्या कीजिएगा ऐसे क्वेश्चन में बताइए। तो कुछ नहीं करना है। देखिए बार बार मैं बोल रहा हूँ, यहाँ पर एक तरफ कम देगा तो दूसरे तरफ अधिक के बारे में पूछ लेगा आपसे। तो कितना प्रतिशत कम दिया है, पचास प्रतिशत कम दिया है, तो सबसे पहले ये पचास को लिख लेना है, इस पचास को लिख लीजिएगा। अब बोला है पचास प्रतिशत कम थी, यानी कोई भी चीज़ अपने आप में बच्चों हंड्रेड परसेंट होती है। अब ये पचास प्रतिशत कम थी यानी पचास को घटा देना है, हंड्रेड में से पचास को घटा देना है तो कितना बचा, पचास प्रतिशत ही बचा ना। तो बटा में क्या आ जाएगा, पचास आ जाएगा और गुना में सौ। अब देखिए पचास से पचास काट दीजिए तो बचेगा क्या, केवल सौ प्रतिशत। सौ प्रतिशत पूछेगा ना, सौ प्रतिशत बचेगा। तो बताइए करीम रहीम से कितना प्रतिशत अधिक ऊंचा है, तो ये बच्चों सौ प्रतिशत अधिक ऊंचा है। आ रहा है सवाल समझ में? चलिए क्वेश्चन देता हूँ, होमवर्क में बनाइएगा। तो देखो ऐसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं इसीलिए ये टाइप इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक क्वेश्चन और है, इसको होमवर्क में बनाइएगा। लिखिए, सीता की आय, सीता की आय गीता की आय से दस प्रतिशत कम है। सीता की आय गीता की आय से दस प्रतिशत कम है, तो बताइए गीता की आय, तो बताइए गीता की आय सीता की आय से कितने प्रतिशत अधिक है, आय से कितने प्रतिशत अधिक है। देखिए कुछ नहीं है क्वेश्चन में, अधिक है ये, ठीक है। तो चलिए ये क्वेश्चन होमवर्क रहेगा आप लोगों के लिए। इसका जो आंसर है वो होगा ग्यारह पूर्णांक एक बटा नौ प्रतिशत, ठीक है। यानी जो अभी मैं क्वेश्चन करवाया आपको कि सीता की आय गीता की आय से दस प्रतिशत कम है, बताइए गीता की आय सीता की आय से कितने प्रतिशत अधिक है, तो कितने प्रतिशत अधिक है, तो ग्यारह पूर्णांक एक बटा नौ प्रतिशत।
तो चलिए बच्चों ध्यान दीजिएगा, ये टाइप टू रहने वाला है, इसको टाइप टू कर लीजिएगा आप लोग, टाइप टू, ठीक है। तो टाइप टू है प्रतिशत वृद्धि या अधिकता पर आधारित प्रश्न, ठीक है। क्वेश्चन है किसी वस्तु का अंकित मूल्य क्रय मूल्य से 25 प्रतिशत अधिक है तो उसे कितने प्रतिशत कम में बेचा जाए कि ना लाभ हो ना हानि हो। देखिए वही टाइप है। देखिए इससे पहले वाला जो टाइप था वो क्या था, प्रतिशत कमी वाला था, लेकिन यहाँ पे क्या दे दिया है, प्रतिशत वृद्धि दे दिया है। तो बस वही है। देखो यहाँ पर बोल दिया है कि इतने प्रतिशत अधिक है, तो जब यहाँ पर इतना प्रतिशत अधिक दे दिया है तो पूछेगा क्या, कमी के बारे में पूछेगा ना कि कितने प्रतिशत कम में बेचा जाए, क्योंकि अधिक प्रतिशत दे दिया है। यहाँ पे बोला है कि एक वस्तु को भाई अंकित मूल्य, एक वस्तु का जो अंकित मूल्य होता है वो क्रय मूल्य से इतना प्रतिशत अधिक है। तो एक तरफ जब अधिक दे दी, दे ही दिया गया है, एक तरफ प्रतिशत अधिक दे ही दिया गया है, तो अब क्या पूछेगा, प्रतिशत कम के बारे में ही ना पूछेगा। तो क्या करना है, कुछ नहीं करना है। हम लोग क्या करते थे, इस संख्या को पहले लिख लेते थे 25 को और फिर बटा में, अब यहाँ पर 25 प्रतिशत अधिक कहा गया है बच्चों, तो बताइए तो कोई भी चीज़ अपने आप में क्या होती है, हंड्रेड प्रतिशत होती है ना, हंड्रेड परसेंट होती है। तो अब इसी हंड्रेड परसेंट में पच्चीस प्रतिशत अधिक बोला है, तो जब अधिक बोलेगा ना तो जोड़ लेते हैं, कितना जोड़ेंगे, वही संख्या जोड़ेंगे, यानी पच्चीस परसेंट जोड़ेंगे, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस प्रतिशत, यानी एक सौ पच्चीस लिख देना है और गुना में सौ कर देना है। काटिए तो पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस हो जाएगा। फिर इसको काटिए सौ के पाड़ा में, सौ को पाँच से काटिए तो कितना बार में चला जाएगा, बीस बार में चला जाएगा, यानी बीस प्रतिशत। आ रहा है कि नहीं आ रहा है समझ में, आ रहा है ना। बस इतना ही जानो, एक तरफ दे देगा प्रतिशत अधिक तो पूछ लेगा प्रतिशत कम के बारे में। यदि यहाँ पर प्रतिशत कम के बारे में देता तो यहाँ प्रतिशत अधिक के बारे में पूछ लेता। आ रहा है कि नहीं आ रहा है समझ में, आ रहा है ना। हाँ तो अच्छा यहाँ पर मान लीजिए, यहाँ पर मान लीजिए रहता पच्चीस प्रतिशत, मान लीजिए रहता किसी वस्तु का अंकित मूल्य क्रय मूल्य से पच्चीस प्रतिशत कम है, तो उसे कितना प्रतिशत अधिक में बेचा जाए कि उसे लाभ ना लाभ हो ना हानि हो। तो क्या करते, पच्चीस लिख लेते पहले आप लोग, फिर बटा में देखिए पच्चीस परसेंट कम बोलता है तो क्या करते, पचहत्तर लिखते डायरेक्ट और गुना में सौ। अब इसको काट लेते, पच्चीस तिया पचहत्तर यानी सौ बटा तीन, तो सौ बटा तीन को क्या कहते हैं, इसको फ्रैक्शनल में तोड़िएगा तो तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन आता है, तो तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन प्रतिशत। आ रहा है समझ में। चलिए अगला क्वेश्चन, ये होमवर्क में रहा आप लोगों के लिए, होमवर्क में, ठीक है, इसको बना लेना है। और अगर दिक्कत आती है तो, अगर कोई भी क्वेश्चन में दिक्कत आए तो आप लोग जो है हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे भी मैसेज कर सकते हो, ठीक है। जितने भी पेड वाले बच्चे हैं वो व्हाट्सएप ग्रुप में मैसेज कर दीजिएगा, आप लोग को आपका सॉल्यूशन मिल जाएगा क्वेश्चन का। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
चलिए बच्चों अगला टाइप है प्रतिशत वृद्धि और कमी, दोनों पर आधारित प्रश्न। तो एक व्यक्ति की मजदूरी पहले 20 प्रतिशत बढ़ी, परंतु कुछ ही दिनों के बाद मजदूरी 10 प्रतिशत घट गई। तो इस प्रकार उसके मजदूरी में कुल कितने प्रतिशत का परिवर्तन हुआ, ठीक है। तो जब भी क्वेश्चन प्रतिशत वृद्धि और प्रतिशत कमी पर हो, यानी एक तरफ वृद्धि कहे एक तरफ कमी कहे, या दोनों तरफ वृद्धि कहे या दोनों तरफ कमी कहे, तो ऐसे क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व कीजिएगा? तो इसका बहुत एक अच्छा ट्रिक है। क्या होता है trick? A plus B plus में ए गुने बी अपॉन में हंड्रेड, यही ट्रिक है बच्चों। अब इसमें ए क्या होगा और बी क्या होगा ये देखिए। तो बोल रहा है कि एक व्यक्ति की मजदूरी पहले 20 प्रतिशत बढ़ी, 20 प्रतिशत बढ़ रही है, यानी ए जो है प्लस 20 प्रतिशत हो जाएगा। प्लस का सिंबल क्यों आया है? क्योंकि बोलता है 20 प्रतिशत की वृद्धि होती है, बढ़ जाती है उसकी मजदूरी, ठीक है। लेकिन कुछ दिन बाद क्या होता है दोस्तों, 10 प्रतिशत की कमी आ जाती है। तो अब भी क्या होगा, माइनस दस प्रतिशत होगा। क्यों माइनस का सिंबल क्यों आया? क्योंकि 10 प्रतिशत की कमी आ जाती है, यानी 10 परसेंट घट जाता है उसका मजदूरी। आया बात समझ में? बस अब बैठा दीजिए, देखिए ए बीस हो जाएगा और बी क्या है, माइनस दस है, ठीक है। देखिए ये प्लस का सिंबल है, देख रहे हो ना, और ये माइनस है, तो प्लस और माइनस क्या होता है, माइनस होता है, तो ये माइनस दस हो जाएगा ना। फिर प्लस में ए कितना है, बीस है। देखिए यहाँ पे कुछ भी नहीं है ना, तो ऑटोमेटिक अंडरस्टूड है, यहाँ पे प्लस होता ही है। मान लीजिए कोई भी संख्या मैं लिखता हूँ जैसे तीस, तो आप लोग क्या बोलिएगा, प्लस में तीस है ना, यहाँ पे कुछ भी नहीं है तो सिंबल क्या है, प्लस छिपा हुआ रहता है, ठीक है। अब इसी तरह ए जो है बच्चों देखो क्या था, ए, ए इधर जो है बीस लिख दिया मैं, और गुना में बी क्या है, माइनस दस है, और अपॉन में हंड्रेड कर दीजिए, ठीक है। अब देखिए एक काम कीजिए, एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो काट दीजिए। अब बीस में से दस गया, दस बचता है, और ये देखिए प्लस है और ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस दो हो जाएगा ना, तो प्लस और माइनस दो, तो माइनस दो ही होगा। तो दस में से दो गया, कितना बचेगा, आठ। तो आठ प्रतिशत ये वृद्धि हुई है या कमी हुई है? तो हमेशा याद रखना कुछ भी साइन नहीं होता है तो यहाँ पे प्लस साइन माना जाता है, यहाँ पे कुछ भी नहीं है तो प्लस है, यानी it means क्या, आठ प्रतिशत की वृद्धि। ऑप्शन में बच्चों आठ प्रतिशत कमी भी दे सकता है, तो आपको याद रखना है आठ प्रतिशत की वृद्धि हुई है। गॉट it, समझ में आ रहा है ना सबको? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। तो इसी तरह से अगला क्वेश्चन है, बाजार मंद रहने के कारण राम की आय दस परसेंट घटी, परंतु कुछ दिनों बाद आय पंद्रह प्रतिशत बढ़ गई। इस प्रकार उसके आय में कितने प्रतिशत का परिवर्तन हुआ? यानी फिर से बच्चों वही फॉर्मूला अप्लाई करना है, प्लस बी प्लस में ए गुने बी अपॉन में हंड्रेड, यही फॉर्मूला यूज करना है ना आप लोग को। तो देखिए ए क्या होगा, आप ही लोग बताइए।
दस प्रतिशत घटना यानी माइनस दस प्रतिशत हो जाएगा, है ना। और फिर बी क्या हो जाएगा, बोल रहा है कि पंद्रह प्रतिशत बढ़ जाते हैं कुछ दिनों के बाद, तो बी क्या है, प्लस में पंद्रह प्रतिशत हो जाता है। बस वैल्यू रखो और बना दो। तो ए माइनस दस है और बी क्या है, प्लस पंद्रह है, फिर प्लस में ये माइनस दस हो जाएगा और गुना में पंद्रह हो जाएगा और अपॉन में हंड्रेड, ठीक है। आ रहा है बात समझ में बच्चों? देखिए कैसे बनेगा। तो पंद्रह में से दस को घटा दीजिए बच्चों, पाँच आ जाएगा और ये माइनस आ जाएगा। देखिए एक जीरो से एक जीरो मैं यहीं पे कैंसिल कर देता हूँ, तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा बच्चों। तो अब यहाँ देखिए इसको, इसको भी काट लीजिए, पाँच दिया पंद्रह हो जाएगा, पाँच दूनी दस हो जाएगा, है ना। यानी यहाँ से five minus three by two लिख सकते हो आप लोग, ठीक है, इतना तो कर ही सकते हो। अब बस इसको सॉल्व कर दो, पाँच दूनी दस और दस में से तीन को घटा दीजिएगा, सात आ जाएगा, यानी सात बटा दो प्रतिशत। क्या हुआ है, सात बटा दो प्रतिशत। इसको पूर्णांक में भी लिख सकते हो आप लोग, क्या, तीन पूर्णांक एक बटा दो प्रतिशत। तो ये प्लस में आया ना, यानी तीन पूर्णांक एक बटा दो प्रतिशत की वृद्धि हुई है। समझ में आ रहा है? हाँ, तो वृद्धि बोलना यहाँ पर देखिए, जब भी प्लस में देखिए, यहाँ पे मान लीजिए आ रहा है आपका आंसर, सॉल्व कर रहे हैं और मान लीजिए आपका आंसर आ रहा है बीस प्रतिशत, तो यहाँ पे क्या बोलेगा, बीस प्रतिशत की वृद्धि हुई है। यही अगर आप लोग माइनस बीस आ रहा है तो आप लोग क्या कहिएगा, माइनस बीस प्रतिशत की कमी, यानी माइनस क्या रिप्रेजेंट करता है, कमी, और प्लस क्या रिप्रेजेंट करता है, वृद्धि। समझ में आ रहा है ना? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों अगला टाइप देखिएगा, क्षेत्रफल पर आधारित प्रश्न, है ना। बहुत अच्छा टाइप है बच्चों, और इस टाइप से प्रश्न पूछा गया है आपके पैरामेडिकल एग्जाम में, ठीक है। तो क्वेश्चन है, एक आयत की लंबाई पाँच प्रतिशत बढ़ाई गई जबकि चौड़ाई दस प्रतिशत बढ़ाई गई, इस प्रकार उसके क्षेत्रफल में कुल कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई। अच्छा, इससे पहले वाला जो अभी आप टाइप किए थे कुछ इसी प्रकार लग रहा है। देखिए तो एक तरफ वृद्धि हो रहा है, फिर वृद्धि यहाँ भी हो रहा है। मैं क्या बताया था, ऐसे क्वेश्चन में एक तरफ वृद्धि होता है और दूसरे तरफ कमी होता है, या फिर दूसरा ऐसे दे देगा कि एक तरफ वृद्धि हो रहा है दूसरे तरफ भी वृद्धि हो रहा है। मतलब बताया था ना, ऐसे क्वेश्चन में एक तरफ वृद्धि होता है और दूसरे तरफ कमी होता है, या फिर दोनों तरफ वृद्धि होता है, या फिर दोनों तरफ कमी होता है, है ना। तो ऐसा मैं अभी बताया था ना, तो सेम टू सेम वही क्वेश्चन है, वैसा ही क्वेश्चन है, उसी ट्रिक पे बनेगा, है ना। तो देखिए कैसे बनेगा, इसका अभी मैं ट्रिक क्या बताया था आप लोगों को, ए प्लस बी प्लस में ए गुने बी अपॉन में हंड्रेड।
ठीक है, तो आयत की जो लंबाई है उसमें पाँच प्रतिशत बढ़ा दी गई है, यानी ए क्या मान लोगे आप लोग, प्लस फाइव प्रतिशत। और बोल रहा है जबकि चौड़ाई भी दस प्रतिशत बढ़ा दी गई है, यानी बी भी क्या हो जाएगा, प्लस दस प्रतिशत। तो इस प्रकार उसके क्षेत्रफल में कुल कितने प्रतिशत की वृद्धि आई है। तो बस वैल्यू पुट करो, देखो ए पाँच है, बी कितना है, दस है, तो पाँच प्लस दस, फिर प्लस में पाँच गुने दस अपॉन में हंड्रेड। देखिए पाँच में दस को जोड़िएगा पंद्रह हो जाएगा, और एक जीरो से एक जीरो काट दीजिए, और फिर इसको आप लोग कैसे लिख सकते हैं, देखिए पाँच बटा दस है तो मैं इसको जीरो पॉइंट फाइव लिख सकता हूँ। मान लीजिए देखिए पाँच बटा दस है, ठीक है, तो अगर मैं एक जीरो को ख़त्म करता हूँ तो एक डिजिट के पहले भाई दशमलव देना पड़ेगा ना, समझ रहे हो ना। तो ये क्या आ जाएगा, पंद्रह पॉइंट पाँच प्रतिशत की वृद्धि। ठीक है, आ रहा है समझ में बच्चों, समझ में आ रहा है ना? यानी साढ़े पंद्रह भी बोल सकते हो आप लोग, साढ़े पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि हुई है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। अच्छा, एक क्वेश्चन मैं होमवर्क दे देता हूँ आप लोगों के लिए ताकि आप लोग बनाइएगा। चलिए क्वेश्चन लिखिए, तो एक क्वेश्चन दे रहा हूँ आप लोगों को, एक आयतकार, एक आयतकार खेत की लंबाई, एक आयतकार खेत की लंबाई बीस प्रतिशत बढ़ाई गई। ठीक है, एक आयतकार खेत की लंबाई बीस प्रतिशत बढ़ाई गई जबकि चौड़ाई दस प्रतिशत घटाई गई। ठीक है, तो भैया बताना है कि उसके क्षेत्रफल में कुल कितने प्रतिशत का परिवर्तन हुआ। तो उसके क्षेत्रफल में कितने, तो उसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत का परिवर्तन हुआ। तो बच्चों ये क्वेश्चन है, प्यारा सा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चंस आपके पैरामेडिकल एग्जाम में पूछे गए हैं कई बार, तो ये क्वेश्चन होमवर्क पे रह गया आप लोगों के लिए। ठीक है, और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो जब आप लोग देख रहे हैं, वीडियो ख़त्म हो जाएगा, ये क्लास ख़त्म हो जाएगी, तो आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर ज़रूर दीजिएगा। ठीक है, सभी बच्चे से रिक्वेस्ट है आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर ज़रूर दीजिएगा कि क्या आप लोग का आंसर आए। क्वेश्चन है, एक आयतकार खेत की लंबाई बीस प्रतिशत बढ़ाई गई जबकि चौड़ाई दस प्रतिशत घटाई गई, तो उसके क्षेत्रफल में कुल कितने प्रतिशत का परिवर्तन हुआ है, यही क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चलिए बच्चों अगला टाइप है आयतन पर आधारित प्रश्न। क्वेश्चन है, गोले के व्यास में दस प्रतिशत की कमी की गई तो उसके आयतन में कितने प्रतिशत की कमी होगी। तो बच्चों इससे पहले हम लोगों ने देखा था क्षेत्रफल पर आधारित प्रश्न। ठीक है, तो अब ये है आयतन पर आधारित प्रश्न, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे? तो चलिए मैं एक ट्रिक बताऊंगा, बहुत अच्छा ट्रिक है जिसके माध्यम से आप लोग क्वेश्चन का आंसर मात्र एक से दो मिनट में निकाल सकते हैं। तो चलिए ट्रिक को लिख लीजिए पहले। तो चलिए बच्चों ध्यान दीजिएगा, यही ट्रिक है। अब इस ट्रिक को चलिए एक बार मैं आपको समझा देता हूँ। तो देखिए क्या है, ए प्लस बी प्लस में ए गुने बी अपॉन में हंड्रेड। जब इतने को सॉल्व कीजिएगा तो कुछ ना कुछ परिणामी मान तो आएगा ही आएगा। अभी देखिए इससे पहले हम लोग क्या किए थे, क्षेत्रफल वाले क्वेश्चन को सॉल्व किए थे, यानी क्षेत्रफल पर आधारित प्रश्न जो था उसको हमने सॉल्व किया था ना, तो उसमें भी तो यही चीज़ हमने किया था, यही ट्रिक अप्लाई किया था, यही ट्रिक अप्लाई किया था ना हम लोगों ने, ए प्लस बी प्लस में ए गुने बी अपॉन में हंड्रेड। और जब इतने को हम लोग सॉल्व किए थे तो परिणामी मान कुछ ना कुछ आया था, आया था कि नहीं आया था? इससे पहले जो क्षेत्रफल पर आधारित प्रश्न था उन सभी प्रश्नों को मैंने बताया था ना कि आपको ऐसे सॉल्व करना है, इस ट्रिक के माध्यम से सॉल्व करना है, प्लस बी प्लस में ए गुने बी अपॉन में हंड्रेड। तो जब इस ट्रिक पे कीजिएगा तो कुछ ना कुछ परिणामी मान आपका आएगा, ठीक है। तो अब वही परिणामी मान प्लस में सी कर देना है, फिर प्लस में परिणामी मान गुने में सी और अपॉन में हंड्रेड, ठीक है। कैसे बनाइएगा देखिए क्वेश्चन। क्वेश्चन है, गोले के व्यास में दस प्रतिशत की कमी की गई तो उसके आयतन में कुल कितने प्रतिशत की कमी होगी। तो यहाँ से अब बहुत से बच्चे पूछेंगे कि सर ए क्या होगा, बी क्या होगा, सी क्या होगा। तो ए जो होगा बच्चों वो होगा कितना, दस प्रतिशत की कमी बोल रहा है तो माइनस दस प्रतिशत होगा। बी क्या होगा, बी भी वही होगा, माइनस दस प्रतिशत होगा। सी क्या होगा, सी भी बच्चों माइनस दस प्रतिशत ही होगा। बोलिए बनेगा कि नहीं बनेगा, बन जाएगा ना। तो पहले ए और बी को लेकर सॉल्व कीजिए तो कुछ ना कुछ परिणामी मान आएगा, फिर उस परिणामी मान के साथ सी को लेकर सॉल्व कर दीजिए, आंसर हाजिर। चलिए कैसे सॉल्व कीजिएगा देखिए, तो ए कितना है, माइनस दस है, बी कितना है, माइनस दस है, और बीच में क्या है, प्लस का चिन्ह है, तो प्लस माइनस क्या होता है, माइनस होता है, तो यहाँ पे माइनस दस कर दीजिएगा। और फिर प्लस में ए कितना है, माइनस दस है, और गुना में बी कितना है, ये भी माइनस दस है, अपॉन में हंड्रेड कीजिए तो माइनस से माइनस कैंसिल बच्चों, दो जीरो से दो जीरो खत्म, तो ये माइनस बीस प्लस में वन कितना आया, ये माइनस उन्नीस प्रतिशत आया। तो ये आपका परिणामी परिवर्तन हो गया, परिणामी मान, कुछ ना कुछ परिणामी मान आया है ना, ए और बी को सॉल्व किए तो परिणामी मान आ गया। अब इस परिणामी मान को आगे लेकर चलिए, माइनस उन्नीस कर दीजिए। अब सी क्या है, सी यहाँ पे माइनस दस है, लेकिन बीच में प्लस का चिन्ह है, तो प्लस माइनस क्या होता है, माइनस होता है, यानी माइनस दस हो जाएगा। फिर प्लस में, अब फिर प्लस में अब अब क्या कीजिएगा, परिणामी मान, परिणा, परि, परिणामी मान कितना है, माइनस उन्नीस है, और गुने में क्या है, सी है ना, तो माइनस दस हो जाएगा, और अपॉन में हंड्रेड कर देना है, कर दीजिएगा। तो बस सॉल्व करना दीजिए, आंसर हाजिर।
तो माइनस उन्नीस और माइनस दस कितना होता है? माइनस उनतीस होता है, माइनस उनतीस होगा ना। अब एक जीरो से एक जीरो काट दीजिए, यहाँ पे माइनस से माइनस खत्म कर दीजिए और क्या आएगा बोलिए, तो ये आपका आ जाएगा प्लस उन्नीस बाई दस, इतना आया है। तो अब देखिए माइनस उनतीस लिख लेना है। अब उन्नीस बटा दस है, ठीक है, बीच में प्लस का चिन्ह दे दो, उन्नीस बटा दस है तो इसमें इसको ऐसे लिख सकता हूँ वन पॉइंट नाइन, क्योंकि देखिए ये हटाइएगा जीरो तो एक डिजिट के पहले जो है दशमलव बैठा दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, वन पॉइंट नाइन हो जाएगा। अब बताइए माइनस उनतीस में माइनस उनतीस है प्लस एक दशमलव नौ है, इतने को सॉल्व कीजिए, आपका आंसर हाजिर हो गया। सॉल्व करके बताइए तो क्या होगा, तो जी हाँ दोस्तों, इसका जो आंसर होगा क्या होगा, सत्ताईस पॉइंट वन प्रतिशत कमी या वृद्धि, कमी या वृद्धि, माइनस सत्ताईस होगा बच्चों, माइनस सत्ताईस, क्यों? क्योंकि माइनस उनतीस है प्लस में एक दशमलव नौ है, तो जब इतने को सॉल्व कीजिएगा यानी एक दशमलव नौ में से माइनस उनतीस को घटाइएगा तो माइनस सत्ताईस दशमलव वन प्रतिशत आंसर आएगा, यानी सत्ताईस पॉइंट वन प्रतिशत की कमी हुई है। समझ में आया? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन है, एक घन की भुजा में दस प्रतिशत की वृद्धि हुई तो उसके आयतन में कुल कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी? तो बच्चों ये क्वेश्चन आप लोग के लिए होमवर्क में रहा, बिल्कुल इसी तरह से बनेगा, बहुत ईजी है, जैसा मैं बताया अभी फॉर्मूला ट्रिक, उसी ट्रिक के माध्यम से बना देना है। इसका जो आंसर आएगा वो आएगा तैंतीस दशमलव एक प्रतिशत वृद्धि, ठीक है, हाँ यही आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों अगला टाइप है, बहुत इंपॉर्टेंट टाइप है, टाइप है आय व्यय पर आधारित प्रश्न, ठीक है, हाँ इनकम और एक्सपेंडिचर पर आधारित प्रश्न है। तो चलिए क्वेश्चन है, एक आदमी अपनी आय का पाँच प्रतिशत निर्धन कोष में दान करता है, शेष आय, आय इस तरह लिखना, शेष आय का बीस प्रतिशत बचत बैंक में जमा करता है और अंत में, अंत में है, अंत में उसके पास उन्नीस सौ उन्नीस रुपया बच जाता है, तो उसकी आय कितनी है? तो बच्चों ऐसे क्वेश्चंस में आपको क्या करना है, यानी जब भी आय और व्यय पर आधारित प्रश्न आपको दिख जाए, ठीक है, जब भी दिख जाए तो क्या करना है, आय जो है ना, इनकम, आय जो है इसको मान लेना है सौ एक्स, सौ एक्स मान लेना है, हंड्रेड एक्स मान लेना है, ठीक है। अब क्वेश्चन पढ़िए। अब बोल रहा है कि एक आदमी अपनी आय का पाँच प्रतिशत निर्धन कोष में दान करता है, तो कितना? पाँच प्रतिशत। कि कहाँ दान किया? निर्धन कोष में, यानी गरीब लोगों की बेचारा मदद करता है, हेल्पलेस लोगों की मदद करता है, दान कर देता है कितना? पाँच प्रतिशत अपनी आय का। तो इसकी आय कितना हमने माना है? हंड्रेड, हंड्रेड एक्स माना है ना। तो अपनी आय का का मतलब गुना पाँच प्रतिशत, तो प्रतिशत देखिए हटाइएगा तो बट्टा में सौ आ जाएगा, आ जाएगा ना। तो दो, तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल कर दीजिए। तो निर्धन कोष में कितना दान किया? पाँच एक्स दान किया। अब बोल रहे हैं शेष आय का बीस प्रतिशत बचत बैंक में जमा करता है। तो बचत बैंक की बात करेंगे बच्चों, बचत बैंक, तो बचत बैंक में बोल रहा है ना, क्या बोल रहा है? शेष आय का बीस प्रतिशत। तो देखिए, तो शेष आय कितना बचा है इसके पास? देखिए इसका आय था सौ एक्स, सौ एक्स में से बेचारा पाँच एक्स दान दे दिया, तो इसका बचा कितना शेष आय? मान लीजिए आप ही किसी कंपनी में काम करते हैं, तो काम करते हैं तो आपको सौ रुपया मिला, सौ रुपया में से पाँच रुपया आप दान में दे दिए, निर्धन कोष में दे दिए, तो शेष कितना बचा? पंचानवे बचा। तो शेष आय का यानी इस पंचानवे एक्स का बीस प्रतिशत, देख रहे हो ना, शेष आय का बीस प्रतिशत बचत बैंक में जमा कर देता है, यानी इसका बीस प्रतिशत बचत बैंक में जमा करता है। तो देखिए काटिए तो इसको बीस पच्चीस सौ हो जाएगा, उन्नीस पच्चीस पंचानवे हो जाएगा, यानी उन्नीस एक्स रुपया ई बचत बैंक में जमा किया है, ठीक है। और अंत में उसके पास बोल रहा है कि इतना रुपया बच जाता है। तो अब एक चीज बताओ, आय कितना था इसका? सौ एक्स था, सौ रुपया कमाता था। निर्धन कोष में कितना जमा किया बच्चों? पाँच रुपया जमा किया, समझ लीजिए। और बचत बैंक में कितना जमा किया? उन्नीस, उन्नीस रुपया, यानी इसका बचे, बचेगा कितना? एक्स के फॉर्म में कितना रुपया बचाया है? देखिए सौ रुपया तो इस बेचारे का आय ही था, जिसमें से पाँच रुपया जो है ये खर्च कर देता है दान में, निर्धन कोष में दे देता है। और बचत बैंक में कितना दे दिया? उन्नीस रुपया दे दिया है। तो यहाँ से टोटल इसका खर्चा कितना हो गया कुल आय में से, यानी कुल आय सौ रुपया था ना, तो सौ आय में से पाँच रुपया निर्धन कोष में दे दिया और बचत बैंक में उन्नीस दे दिया, यानी उन्नीस पाँच चौबीस। तो चौबीस रुपया इस बच्चे का खत, ख, क्या हो गया? खत्म हो गया। सौ रुपया आय था और चौबीस रुपया खत्म हो गया, तो बचा कितना? एक्स के फॉर्म में कितना बचा बताइए? यहाँ से मान लीजिए सौ एक्स उसका आय था, अब जिसमें से चौबीस एक्स ई खर्च कर दिया, तो बचा क्या? घटा लो सौ में से चौबीस, तो बोलोगे ना छिहत्तर एक्स, छिहत्तर एक्स बचा। तो एक्स के फॉर्म में कितना रुपया बचाया? छिहत्तर एक्स रुपया बचा लिया। और रुपया के फॉर्म में कितना बचा रहा है? उन्नीस सौ उन्नीस रुपया बचा रहा है। तो ये छिहत्तर एक्स बराबर हो जाएगा उन्नीस सौ उन्नीस के, क्योंकि बचत से बचत बराबर। बचत एक्स के फॉर्म में कितना आया है? छिहत्तर एक्स आया है। रुपया के फॉर्म में कितना है? उन्नीस सौ उन्नीस है। तो एक्स बराबर देखिए उन्नीस सौ उन्नीस बटा में छिहत्तर दीजिए, तो भाग लगाइए उन्नीस सौ उन्नीस में छिहत्तर से, तो बच्चों भाग लगाइए जल्दी से, 1919 में छिहत्तर से भाग लगाइए तो कितना आ जाएगा एक्स का वैल्यू, ये आ जाएगा पच्चीस दशमलव दो पाँच, इतना आएगा। आप लोग कीजिएगा, इतना आ जाएगा। तो इतना आ गया, बोल रहे हैं उसकी आय कितनी है, तो बताओ तो एक्स का वैल्यू निकल गया ना पच्चीस पॉइंट दो पाँच, तो आय कितना है सौ इंटू में एक्स माने है ना हम लोग, आय कितना है सौ एक्स माने हैं, आय माने है ना, तो भैया सौ और एक्स की जगह क्या करना है पच्चीस दशमलव दो पाँच रख दो। अब सॉल्व करो तो देखो तो ये दो डिजिट के पहले क्या है दशमलव है, तो यहाँ से दो जीरो खत्म, यानी आय कितना आ गया इसका पच्चीस सौ पच्चीस रुपया। अगर आपसे अब निर्धन कोष के बारे में पूछे कि निर्धन कोष में उसने कुल कितना रुपया खर्चा किया तो भी निकाल सकते हो। देखिए फाइव एक्स है ना, तो एक्स की जगह रख दीजिएगा आप लोग पच्चीस दशमलव दो पाँच, तो पता चल जाएगा निर्धन कोष में कितना किया है। बचत बैंक का भी निकाल सकते हो, समझ में आ रहा है ना। तो इस, इस तरह जो है बच्चों आप हर एक चीज़ का निकाल सकते हो, बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट है, ठीक है। अगले क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं, चलिए ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, नीलम अपनी कुल आय का 20% मकान के किराए पर तथा शेष का 70% घरेलू मदों पर खर्च करती है। यदि वह छत्तीस सौ रुपये की बचत करती हो तो उसकी कुल आय कितनी है। मैं क्या बताया, जब भी भी आय से संबंधित प्रश्न दे तो सबसे पहले क्या करना है, आय बराबर आपको हंड्रेड इंटू में एक्स मान लेना है, हंड्रेड एक्स मान लिए। अब पढ़िए क्वेश्चंस को। क्वेश्चन है, नीलम अपनी कुल आय का 20% मकान के किराए पे खर्च कर देती है। तो मान लेते हैं मकान के किराए पे कितना खर्चा की, अपनी आय का 20% यानी बीस एक्स, यानी उसकी कुल आय कितनी थी, हंड्रेड एक्स थी, एक्स के फॉर्म में मान लिया ना हम लोगों ने, उसकी कुल आय हंड्रेड एक्स थी। अब इस, इसी का ना बीस प्रतिशत खर्चा करती है बच्चों मकान के किराए पे, तो इसका बीस प्रतिशत हटाइएगा तो बट्टा में सौ आ जाएगा, दो जीरो से दो जीरो काट दीजिए तो कितना खर्चा की मकान के किराए पे, बीस इंटू में एक्स, बीस एक्स। अब बोल रहा है शेष आय का सत्तर प्रतिशत घरेलू मदों पर खर्च कर दी। घरेलू मदों समझते हो ना, घर का खर्चा पर्चा राशन वासन है ना। देखो नीलम कितनी समझदार लड़की है, अपनी आय से वो मकान का किराया भी देती है, घरेलू खर्चा भी चलाती है। तो घरेलू खर्चा में क्या करती है, शेष का सत्तर प्रतिशत। अब देखो बच्चों आय कितना है, सौ रुपया है, सौ रुपया है, सौ में से बीस रुपया ही खर्चा कर दी मकान के किराए पे, तो शेष कितना बचा, सौ रुपया इसका आय था, एक काम करती थी वहां इसको सौ टक्का मिलता था, तो सौ में ही मकान के किराए पे बीस रुपया खर्चा कर दी, तो शेष कितना बचा, अस्सी एक्स बचा, बचा ना। तो यही बोल रहा है शेष का सत्तर प्रतिशत, यानी इसी का सत्तर प्रतिशत, सत्तर प्रतिशत हटाइएगा तो बट्टा में सौ आ जाएगा, दो जीरो से दो जीरो चबा जाइए, आठों सत्ते छप्पन, यानी छप्पन एक्स रुपया वो घरेलू मदों पर खर्च कर दी। अब बोल रहे हैं कि यदि वह छत्तीस सौ रुपये की बचत करती है, रुकिए रुकिए रुकिए, तो पहले ये बताइए वो एक्स के फॉर्म में कितना रुपया बचत की है बच्चों। एक्स के फॉर्म में देखिए तो सौ रुपया उसका आय था, है ना, सौ रुपया बच्चों उसका आय था, कमाती थी, उसको मिलता था जहां वो काम करती थी। अब उसमें से वो बेचारी बीस रुपया मकान के किराए पे खर्च करती और फिर घरेलू मदों पर राशन पानी में भी बेचारी वो छप्पन रुपया खर्च कर दी। तो टोटल कितना खर्च की, छिहत्तर एक्स, छिहत्तर रुपया खर्च की ना, छिहत्तर रुपया खर्च की है। देखो मकान के किराए पे बीस रुपया, घरेलू मदों पर छप्पन रुपया, यानी टोटल छिहत्तर रुपया ही खर्चा कर दी। तो बचाई कितना, सौ रुपया कमाती थी, छिहत्तर रुपया खर्चा कर दी, यानी सौ एक्स कमाती थी, छिहत्तर एक्स खर्चा कर दी, तो बचाई कितना एक्स के फॉर्म में, तो क्या बोलिएगा सर चौबीस एक्स बचाई है, ठीक है। तो ये एक्स के फॉर्म में चौबीस एक्स रुपया बचाई है और संख्या में बोल रहा है कि यदि वो छत्तीस सौ रुपया की बचत की हो, यानी बचत से बचत बराबर, तो एक्स बराबर छत्तीस सौ बटा में चौबीस, काटिए बारह तिया छत्तीस होता है ना, फिर दो जीरो का दो जीरो कर दीजिए, बारह दूनी चौबीस, यानी यहाँ से फिर से इसको काटिएगा तो डेढ़ सौ बार में चला जाएगा बच्चों। तो x बराबर डेढ़ सौ आ रहा होगा आप लोगों का। अब x का वैल्यू डेढ़ सौ आ गया तो आप लोग उसकी आय, मकान के किराए पे कुल कितना खर्च की, घरेलू मदों पर कुल कितना खर्च की, सब निकाल सकते हो। तो आय कितना है पूछा है, तो आय सौ एक्स है, सौ एक्स है ना, तो सौ एक्स की जगह देखिए क्या कर दीजिएगा, डेढ़ सौ रख दीजिएगा क्योंकि डेढ़ सौ आया है, तो कितना आ गया डेढ़ सौ गुने में सौ, पंद्रह हज़ार आया है बच्चों आपका आंसर। तो चलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए और बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ, ठीक है। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और ये टाइप है चुनाव पर आधारित प्रश्न पूछ लेता है, ठीक है, चुनाव पर आधारित प्रश्न। क्वेश्चन है, एक चुनाव में दो उम्मीदवारों में से जीतने वाले उम्मीदवार को कुल मतों का पैंसठ प्रतिशत मत प्राप्त हुआ और वह 900 मतों से विजयी हुआ। ज्ञात कीजिए कि मतदाताओं सूची में मतदाताओं के कितने नाम दर्ज हैं। मतदाताओं मतलब समझते हो वोटर्स, है ना, तो मतदाताओं सूची में मतदाताओं की संख्या कितनी है, यानी कितने नाम दर्ज हैं। तो सबसे पहले क्या मान लेना है, यानी टोटल वोटर्स कितने होंगे। चुनाव हुआ तो यहाँ टोटल वोटर्स यानी नंबर ऑफ टोटल वोटर्स कितने हैं, ये मान लेना है आपको कितना, हंड्रेड परसेंट मान लेना है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट मान लेना है। अब एक चुनाव होता है उसमें दो उम्मीदवार खड़े होते हैं, तो मान लेते हैं एक उम्मीदवार ए हुआ, एक उम्मीदवार बी हुआ। तो बोल रहे हैं उसमें से जीतने वाले उम्मीदवार को कुल मतों का पैंसठ परसेंट मत प्राप्त हुआ, यानी जो जीता है ना जो जीता है इन दोनों में से उसको कुल मत का, कुल वोट का पैंसठ प्रतिशत प्राप्त हुआ है। तो आप लोग इसमें से किसी को भी जिता दो, तो मैं मान लेता हूँ ए को मैंने जिता दिया, यानी इसको पैंसठ प्रतिशत वोट मिला, ठीक है, ए को पैंसठ प्रतिशत वोट मिला था। तो आप बताइए बी को कितना मिला है? आप लोग खुद सोचिए, टोटल नंबर ऑफ वोटर्स ये कितना है, हंड्रेड परसेंट है। तो यदि ए को पैंसठ प्रतिशत वोट मिला है तो बी को कितना मिला होगा? सौ में से घटा दीजिए पैंसठ प्रतिशत को, तो कितना हो जाएगा, पैंतीस प्रतिशत मिला होगा बी को, है ना। तो एक चीज बताइए, यहाँ पर जीता कौन है? ए जीता है, बी हारा है। तो ए कितने प्रतिशत अधिक से जीता है, कितने प्रतिशत अधिक से ए जीता है, यानी इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है? तो बोलिएगा सर तीस है। तो ए जो है तीस प्रतिशत वोटों से जीत गया है प्रतिशत में, है ना। लेकिन संख्या में कितना बोला है? संख्या में बोला है कि वो 900 मतों से विजयी हुआ है। तो देखिए ये भी विजयी हुआ है, यानी ए, ए प्रतिशत में कितने प्रतिशत से जीता है, बी से तीस प्रतिशत में, और संख्या में कितने संख्या से जीता है, नौ से। तो यहाँ से जीत बराबर जीत। तो देखिए एक प्रतिशत का वैल्यू निकालिए तो, यानी यहाँ से क्या आया, तीस प्रतिशत बराबर में नौ सौ। तो एक प्रतिशत का वैल्यू कितना आ जाएगा बच्चों, नौ सौ बटा तीस, यानी इसको काटिएगा तो एक प्रतिशत बराबर आ जाएगा ये तीस आया है, एक प्रतिशत बराबर तीस, है ना। तो बस अब पूछा क्या है कि ज्ञात कीजिए कि कुल मतदाताओं कितने थे, यानी कुल वोटर्स कितनी थी। तो ये सौ परसेंट में थे, तो सौ परसेंट में थे ना, तो सौ, अब एक परसेंटेज का वैल्यू कितना आया है, देखिए तो एक परसेंट का वैल्यू तीस आया है, तो गुना में तीस कर दीजिए, यानी तीन हजार जो है कुल मतदाताओं की संख्या थी। तो बताइए समझ में आया? हाँ, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। चलिए अगला क्वेश्चन है बच्चों, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सोच रहा हूँ इस क्वेश्चन को होमवर्क में दे दूँ, पर चलिए हिंट्स दे दूंगा। क्वेश्चन है, किसी चुनाव में ए और बी दो प्रत्याशी थे, इन्हें कुल मतों का 45% मत प्राप्त हुआ, परंतु 1000 मतों से चुनाव हार गया। अब देखिए ध्यान से समझना है, थोड़ा सा क्वेश्चन में एरर है, करेक्ट कर लीजिएगा। बोल रहा है किसी चुनाव में ए और बी दो प्रत्याशी थे, है ना, किसी चुनाव में ए और बी दो प्रत्याशी थे, ए ने कुल मतों का, यहाँ पर कर लीजिएगा, ए ने, ए ने, ठीक है, किसी चुनाव में दो प्रत्याशी थे ए और बी, तो ए ने कुल मतों का 45% मत प्राप्त किया, किंतु आ, किया परंतु वो 1000 मतों से चुनाव हार गया। बस इतना ही एरर है, यानी इन्हें की जगह ए ने कर लीजिएगा। तो किसी चुनाव में ए और बी दो प्रत्याशी थे, तो ए ने कुल मतों का 45 प्रतिशत मत प्राप्त किया। तो देखिए दो उम्मीदवार हैं ए और बी, बोल ही दिया है कि ए ने कुल मतों का, कुल वोटों का 45 प्रतिशत मत प्राप्त किया है। तो ए ने 45 प्रतिशत मत प्राप्त किया है तो बी ने कितना किया होगा। और एक चीज़ मैं हमेशा बता रहा हूँ आपको, कुल मतदाताओं की संख्या क्या मान लेना है, टोटल नंबर ऑफ वोटर्स कितना मानोगे, टोटल नंबर ऑफ वोटर्स कितना मानोगे बच्चों, कुल मतदाताओं की संख्या, तो ये मान लेना है आपको हंड्रेड परसेंट, यानी हंड्रेड परसेंट वोट पड़े होंगे, जिसमें से ए को 45 प्रतिशत वोट मिला तो बी को कितना मिला होगा, थोड़ा लॉजिकली बताइए, बी को 55 प्रतिशत मिला होगा, मिला है ना। तो अब बताइए ए जो है बी से कितने प्रतिशत अधिक वोट से हारा है, कितने प्रतिशत से हारा है, जीता नहीं है। यहाँ पर ए देखिए 45 प्रतिशत मत प्राप्त किया है, बी 55 प्रतिशत मत प्राप्त किया है। तो ए ने कितना कम प्राप्त किया है, ए ने परसेंट में कितना कम परसेंटेज वोट प्राप्त किया है, तो 10 प्रतिशत, यानी ये 10 प्रतिशत से हार गया ए, परसेंटेज के फॉर्म में ये 10 प्रतिशत से हारा है, और संख्या के फॉर्म में बोला है हजार मतों से ये चुनाव हार गया, तो ये बराबर हो जाएगा, क्योंकि देखिए परसेंटेज में ये 10 परसेंट से हारा है बी से, और संख्या में कितना हारा है, 1000 मतों से हारा है। तो यहाँ से एक परसेंटेज का वैल्यू कितना आ जाएगा, एक हज़ार बटा में दस, यानी एक जीरो से एक जीरो काट दीजिएगा तो एक परसेंट बराबर सौ आ जाएगा। पूछा है कुल मतदाताओं की संख्या कितनी है, तो ये हंड्रेड परसेंट है ना, हंड्रेड परसेंट है, तो हंड्रेड परसेंटेज का वैल्यू कितना आया है, सौ आया है, तो सौ गुने सौ दस हज़ार। बच्चों समझ में आ रहा है ना, तो एक बार लाइक कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, लाइक में कंजूसी मत कीजिए। अगर आप लोग चाहते हो ऐसी वीडियो और आए तो काफ़ी सपोर्ट कीजिए। वैसे तो सपोर्ट हर एक स्टूडेंट का रहा है शुरू से लेकर अब तक, यही चीज़ बहुत अच्छा लगता है मुझे, और यही चीज़ मतलब क्या मैं कहूँ, एकदम मोटिवेट फील करता हूँ जब आप लोग इतना सपोर्ट, इतना प्यार दिखाते हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों, अगला टाइप है जनसंख्या पर आधारित प्रश्न। देखिए जितने भी क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ परसेंटेज के, जितने भी टाइप्स करवा रहा हूँ, ये सब टाइप आपके पैरामेडिकल के एग्जाम में आए हुए हैं। आप जाकर अपना प्रीवियस पेपर बच्चों देख सकते हैं, जनसंख्या पर आधारित प्रश्न पूछा गया है, दो से तीन बार पूछा गया है। ठीक है, तो चलिए अब ध्यान से देखिएगा हर एक क्वेश्चन को। क्वेश्चन है, एक नगर की जनसंख्या 10% वार्षिक दर से बढ़ रही है, वहां की वर्तमान जनसंख्या एक लाख है, तो तीन वर्ष बाद नगर की जनसंख्या कितनी हो जाएगी। अब जब भी, भी जनसंख्या का प्रश्न देख लीजिएगा, जब भी, भी अगर ऐसा प्रश्न मिल जाएगा जनसंख्या, अगर बोलेगा कि एक नगर की जनसंख्या इतना है, इतने प्रतिशत दर से बढ़ रही है, वर्तमान इतना है, दो वर्ष पूर्व इतना है, तीन वर्ष बाद इतना है, यानी जनसंख्या अगर देख लीजिएगा ना, तो इसको कैसे सॉल्व कीजिएगा। तो सबसे पहले ये दस परसेंट देख रहे हो ना, दस प्रतिशत वार्षिक दर से, दस प्रतिशत वार्षिक दर, ये क्या है? दर है, रेट है। तो इस रेट को लिख लेना है बच्चों दस प्रतिशत। अब मुझे एक चीज़ बता दो, दस प्रतिशत का फ्रैक्शनल वैल्यू मैं क्या बताया था? बताया था ना, ऐसे करके दस परसेंटेज को हटाइएगा तो बट्टा में सौ आ जाएगा, एक जीरो से एक जीरो काट दीजिए, यानी एक बट्टा दस। बताया था मैंने, बताया था बच्चों मैंने ऐसा। तो अब क्या करना है, अब देखिए बोला है कि तीन वर्ष बाद, तो तीन वर्ष तक का बात किया गया है, इसके बाद सीधे रेट के बाद सीधे वर्ष पे आना है, तीन वर्ष तक का बात किया गया है। तो यहाँ से कर लीजिएगा, ये फर्स्ट ईयर हो जाएगा आपका, ये सेकेंड ईयर हो जाएगा, इस तरह बना लेना है आपको, और ये थर्ड ईयर हो जाएगा, ठीक है। तो देखो होता क्या है, पहले दस थे, बाद में ये दस से एक बढ़ गया, यानी बाद में क्या करना है, दस प्लस एक कर देना है, कितना हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। क्यों हमने दस में प्लस एक क्यों किया, क्योंकि दस प्रतिशत वार्षिक दर से बढ़ रहा है, बढ़ रहा है तो बढ़ रहा है ना, इसीलिए पहले तो दस लिख देना है, पहले दस था, बाद में कितना हो जाता है, दस प्लस में एक, पहले तो दस था, ध्यान से समझना, पहले बच्चों क्या था, दस था, पहले तो दस था, दिख रहा है ना, पहले दस था, अब बोल रहा है ना दस प्रतिशत वार्षिक दर से बढ़ रहा है, तो इस दस में प्लस क्या करना है, वन कर देना है, इस यहाँ पर ये जो भी है ना वन, वन है, इसी को जोड़ देना है। तो फर्स्ट ईयर में दस था, दस से ग्यारह हुआ, सेकेंड ईयर में भी यही दस से ग्यारह होगा, थर्ड ईयर में भी यही चीज़ लिख देना है, दस से ग्यारह। अगर बच्चों यही बोलता कि दस प्रतिशत वार्षिक दर से घट रही है, तब क्या करते, तब आप लोग दस का तो दस पहले लिख देते, फिर दस में से एक को घटा देते, तो यहाँ नौ आ जाता सब जगह। आ रहा है बात समझ में? लेकिन यहाँ पे बोला क्या है बच्चों, वो ध्यान से देखिएगा, बोल रहा है कि दस प्रतिशत वार्षिक दर से बढ़ रही है, यानी पहले दस था, फिर बाद में दस प्लस में क्या कर देना है, एक कर देना है, यानी ग्यारह हो गया। सेकेंड ईयर में भी यही, थर्ड ईयर में भी यही। अब क्या करना है, अब तीनों को गुना कर लीजिए, दस गुने दस गुने दस, तो कितना आएगा, एक हज़ार आएगा। फिर फिर इन तीनों को भी गुना कर दीजिए, ग्यारह का क्यूब कितना होता है, तेरह सौ इकतीस होता है। अब दोनों जो है ये रेशियो के फॉर्म है, इसीलिए दोनों में एक्स से गुना कर लीजिए, ठीक है, गुना कर लीजिए, कर लिए इतना। तो अब देखिए, अब बोल रहा है तीन वर्ष बाद, तीन वर्ष बाद बोला है ना। अब देखिए बच्चों, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको एक चीज़ ध्यान में रखना होगा। क्या? एक चीज़ बताइए, पहले पास्ट होता है, ये चीज़ याद रखिएगा, पहले पास्ट होता है, उसके बाद प्रेजेंट आता है, उसके बाद फ्यूचर आता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए अभी मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ तो प्रेजेंट में पढ़ा रहा हूँ, है ना। और यदि मैं पूछूं कि मैंने आप लोगों को दो दिन पहले क्या पढ़ाया था, तो वो चीज़ पास्ट में हो जाएगा, हो जाएगा ना। और अगर मैं बोलूं कि मैं आपको फ्यूचर में यानी आने वाले दो दिन के बाद ये चीज़ पढ़ाऊंगा, तो वो चीज़ फ्यूचर में हो जाएगा, इतना पता है। तो बोल क्या रहा है, देखिए पूछ क्या रहा है कि तीन वर्ष बाद नगर की जनसंख्या कितनी हो जाएगी। तो ये क्या है, तीन वर्ष बाद। तो तीन वर्ष बाद बच्चों जनसंख्या कितनी हो जाती है एक्स के फॉर्म में, तीन वर्ष बाद जो है नगर की जनसंख्या कितनी हो जाती है एक्स के फॉर्म में, अभी बताइए। तो ये हो जाएगा तेरह सौ इकतीस एक्स, है ना। और यदि मैं पूछूं कि वर्तमान जनसंख्या, यानी देखिए फ्यूचर के बाद आप लोग कहाँ चले जाइएगा, सीधे फ्यूचर के पहले, सॉरी फ्यूचर के पहले अगर मैं बोलूँगा कि ये चीज़ क्या है, यानी हंड्रेड, ये हंड्रेड एक हज़ार एक्स है, एक हज़ार एक्स है, वन थाउजेंड एक्स है, ये क्या है, तो ये हमारा प्रेजेंट है। अगर मैं पूछूंगा कि वर्तमान में आबादी गांव की कितनी है, तो क्या बोलिएगा, एक हज़ार एक्स है। और वही मैं बोलूँगा कि तीन वर्ष बाद वर्तमान में इतनी है, वर्तमान में गांव की आबादी इतनी है और तीन वर्ष बाद कितनी है, यही है नगर की जनसंख्या, गांव की जनसंख्या। तो ये एक हज़ार एक्स है, ये क्या है, वर्तमान जनसंख्या। बोलोगे ना, अभी मैं चीज़ बताया, देखो पहले प्रेजेंट हुआ उसके बाद फ्यूचर आया। तो देखिए फ्यूचर में बोल रहा है कि तीन वर्ष बाद नगर की जनसंख्या कितनी हो जाएगी, और एक्स के फॉर्म में मैं बता दिया कितनी हो जाएगी, ये तेरह सौ इकतीस, तेरह सौ इकतीस एक्स। और अगर मैं पूछूं आपसे कि वर्तमान में जनसंख्या कितनी है एक्स के फॉर्म में, तो एक हज़ार एक्स कहिएगा। तो देखिए वर्तमान में एक हज़ार एक्स है एक्स के फॉर्म में, और यहाँ पर बोल रहा है कि वर्तमान की जो जनसंख्या है ना वो एक लाख है, यानी एक्स के फॉर्म में तो एक हज़ार है ही, लेकिन संख्या के फॉर्म में एक लाख है। तो यहाँ से एक्स का वैल्यू निकाल लो बच्चों, निकाल सकते हो। तो देखिए तो पहले तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल कर दीजिए, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका सौ, क्योंकि तीन जीरो से तीन जीरो हमने कैंसिल कर दिया तो एक्स बराबर सौ आ जाएगा। अब बोला है तीन वर्ष बाद गांव की जनसंख्या कितनी हो जाएगी, तो तीन वर्ष बाद गांव की जनसंख्या कितनी है, तेरह सौ इकतीस एक्स है। तो तेरह सौ इकतीस एक्स की जगह क्या है, सौ है, तो गुने में सौ कर दीजिएगा, तो ये कितना आ जाएगा बताइए, एक लाख तैंतीस हज़ार सौ आया है आप लोग का आंसर। आ रहा है समझ में बच्चों? बहुत इजी क्वेश्चन है, बन जाएगा, बस आप लोग एक से दो बार वीडियो को देखिएगा, गारंटेड है बन जाएगा। ओके, अगले क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं।
चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन है, मोहन के गांव की आबादी इस समय 6760 है, यदि उसमें चार प्रतिशत दर से वृद्धि हो रही है तो दो वर्ष पूर्व गांव की आबादी कितनी थी? तो बच्चों मैंने क्या कहा था, जब भी, भी जनसंख्या आबादी वाला ऐसा क्वेश्चन आएगा तो सबसे पहले क्या करना है, रेट जो है ना, रेट उसको लिख लेना है। तो रेट कितना है, रेट बच्चों दिया हुआ है चार प्रतिशत। अब चार प्रतिशत दिया हुआ है ना, तो इसका फ्रैक्शनल वैल्यू क्या होता है, तो बोल सकते हो आप लोग चार बटा सौ। परसेंटेज को हटाइएगा तो चार बटा सौ होगा ना, इसको काटिए, इसको सॉल्व कीजिए तो एक बटा पच्चीस आ जाएगा। तो ये चार प्रतिशत का फ्रैक्शनल वैल्यू क्या हो जाएगा, एक बटा पच्चीस। इतना हो गया, इतना हो गया ना। इसके बाद सीधे समय पे आ जाना है, कितना दे रखा है, दो वर्ष का बात हुआ है, तो ये हो जाएगा आपका फर्स्ट ईयर, ये हो जाएगा बच्चों सेकेंड ईयर। ओके, अब देखिए ध्यान से समझना है। तो पहले देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है कि चार प्रतिशत दर से वृद्धि हो रही है, वृद्धि यानी पहले पच्चीस था, पहले ये पच्चीस था, बाद में क्या करना है, पच्चीस में प्लस एक कर देना है। क्यों? क्योंकि वृद्धि हो रही है। अगर कमी रहता तो पच्चीस में एक को घटा लेते चौबीस हो जाता, लेकिन यहाँ पे चार प्रतिशत दर से वृद्धि हो रही है, इसीलिए पच्चीस में एक को जोड़ दीजिएगा, ये कितना हो जाएगा, छब्बीस हो जाएगा। सेकेंड ईयर में भी यही चीज़ होता है, पच्चीस से छब्बीस हो जाती है, ठीक है। अब देखिए पच्चीस में पच्चीस से गुना कीजिए छः सौ पच्चीस आ जाएगा, और छब्बीस में छब्बीस से गुना कीजिएगा ये छः सौ छिहत्तर आ जाएगा। दोनों रेशियो में है, इसीलिए गुने में एक्स गुने में एक्स कर दीजिएगा। अब देखिए बोल रहा है कि दो वर्ष पूर्व गांव की आबादी क्या थी, तो अगर मैं आपसे पूछूं रेशियो में बताइए दो वर्ष पूर्व गांव की आबादी क्या रही होगी, तो क्या बोलिएगा, दो वर्ष पूर्व यानी ये पहले ही है ना, ये इसके बाद ये हुआ, यानी पहले गांव की आबादी क्या थी, छः सौ पच्चीस एक्स थी, बाद में कितनी हो जाती है, छः सौ छिहत्तर एक्स हो जाती है। यानी बच्चों बोल सकते हो दो वर्ष पूर्व गांव की आबादी, दो वर्ष पूर्व गांव की आबादी क्या थी, एक्स के फॉर्म में, तो छः सौ पच्चीस एक्स थी। और वर्तमान, ये ये वर्तमान हो जाएगा ना, क्यों? क्योंकि अभी मैंने बताया था पहले पास्ट आता है, उसके बाद प्रेजेंट आता है, उसके बाद फ्यूचर आता है, भूल गए। तो मान लीजिए दो वर्ष पूर्व, दो वर्ष पूर्व गांव की आबादी 625 एक्स थी, तो वर्तमान आबादी तो यही रही होगी ना, क्योंकि पास्ट के बाद तो प्रेजेंट आ गया, ठीक है। तो दो वर्ष पूर्व गांव की आबादी 625 एक्स है और वर्तमान जो आबादी है बच्चों गांव की वो क्या है, छः सौ छिहत्तर एक्स है, छः सौ छिहत्तर एक्स है। लेकिन क्वेश्चन में बोला है कि मोहन के गांव की आबादी इस समय संख्या में 6760 है, एक्स के फॉर्म में तो ये छः सौ छिहत्तर एक्स है ही, लेकिन संख्या के फॉर्म में ये है 6760, तो बराबर हो जाएगा वर्तमान से वर्तमान।
आ रहा है समझ में? मोहन के गाँव की वर्तमान आबादी छः सौ छिहत्तर एक्स है, एक्स के फॉर्म में, और संख्या के फॉर्म में कितना है? छः हज़ार सात सौ साठ है। तो ये बराबर हो जाएगा वर्तमान आबादी वर्तमान आबादी, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा? काटिए, दस आ जाएगा। तो एक्स बराबर जब दस आ गया तो दो वर्ष पूर्व गांव की आबादी पूछा है, तो दो वर्ष पूर्व गांव की आबादी छः सौ पच्चीस एक्स है, तो छः सौ पच्चीस एक्स की जगह गुने दस कर दीजिए तो कितना आ जाएगा? बासठ सौ पचास गाँव की आबादी होगी दो वर्ष पूर्व। समझ में आ रहा है ना? आ रहा है। तो चलिए एक क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क दूंगा, ठीक है, तो नोट डाउन कीजिए, और जो मैं क्वेश्चन होमवर्क दूंगा वो प्रीवियस पेपर का होगा। चलिए बच्चों, अगला क्वेश्चन जो है वो है, सॉरी अगला टाइप है संख्याओं पर आधारित प्रश्न। बहुत पूछता है क्वेश्चन, संख्याओं पर आधारित प्रश्न ये आपके एग्जाम में आ जाएगा, आ जाता है बहुत बार। तो कैसे सॉल्व कीजिएगा? देखिए, किसी संख्या का चार बटा पाँच भाग उसके पैंसठ परसेंट से साठ अधिक है तो संख्या ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले माना संख्या क्या होगा? माना संख्या जो है वो x होगा। तो अब इस संख्या का चार बटा पाँच भाग, तो इस संख्या का जो चार बटा पाँच भाग है ना, इसके पैंसठ परसेंट से, यानी इसी संख्या के पैंसठ परसेंट से साठ अधिक है। बस बना दो क्वेश्चन, संख्या ज्ञात कर दीजिए। तो फोर एक्स बाई फाइव बराबर में इसको काट दीजिए, पाँच के पारा से तेरह बार में चला जाएगा, तेरह पच्चीस पैंसठ होता है, इसको काटिए बीस बार में चला जाएगा, यानी ये आ जाएगा तेरह एक्स बटा में बीस और प्लस में साठ। तो ये चार एक्स बटा में पाँच इधर आएगा ये, तो ये चीज़ माइनस में हो जाएगा, माइनस तेरह एक्स बटा में बीस और बराबर में साठ। अब बताइए इतने को सॉल्व कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो? यस और नो, मुझे ये आंसर चाहिए, यस और नो कर सकते हो ना? तो देखिए पाँच और बीस का एलसीएम लीजिएगा, क्या होगा? बीस होगा, और ये चार चौके सोलह एक्स हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा? ये तेरह एक्स हो जाएगा, माइनस तेरह एक्स और बराबर में साठ। तो यहाँ से ये तीन एक्स बराबर में साठ, ये बटा में बीस हो जाएगा, तीन एक्स बटा बीस बराबर में साठ। देखिए काटिए तो इसको बीस बार में चला जाएगा, चला जाएगा ना, साठ के पहाड़ा, साठ को काटना है तीन से, तो ये बीस बार में चला जाएगा। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, बीस गुने बीस कितना होता है? चार सौ, यानी वो संख्या क्या हो जाएगी बच्चों? चार सौ हो जाएगी। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं हम लोग। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन है, देखिएगा सेम टू सेम वही क्वेश्चन है, थोड़ा सा डिफरेंट है। अभी इससे पहले हम लोगों ने सोलह नंबर क्वेश्चन देखा था ना, वही क्वेश्चन है, हल्का डिफरेंस है। देखिए एक संख्या का तीन बटा सात भाग उसके चालीस प्रतिशत से बारह अधिक है, तो संख्या का साठ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले क्या करना है, माना संख्या x है, माना संख्या जो है बच्चों वो x है, तो अब इस संख्या का तीन बटा सात भाग, इस संख्या का तीन बटा सात भाग उसके चालीस प्रतिशत यानी उसी संख्या के चालीस प्रतिशत, प्रतिशत हटा दीजिएगा तो बट्टा में सौ आ जाएगा, तो उसके चालीस प्रतिशत से बारह अधिक है, यानी ये बारह अधिक है तभी जाकर ये आपस में ये और ये बराबर होंगे, ठीक है। तो सॉल्व कर दीजिए बच्चों, थ्री एक्स अपॉन में सेवन इज इक्वल टू एक जीरो से एक जीरो काट दीजिए, इसको दो से काटिए, दो दूनी चार, दो पच्चीस दस, तो ये कितना हो जाएगा टू एक्स अपॉन में फाइव प्लस में ट्वेल्व, ठीक है। तो ये हो जाएगा थ्री एक्स अपॉन में सेवन, ये इधर आएगा बराबर के इधर आएगा तो ये माइनस में हो जाएगा, माइनस टू एक्स अपॉन में five is equal to twelve. अब आगे सॉल्व कर दीजिए, सात और पाँच का एलसीएम लीजिए तो बच्चों पैंतीस होगा, तो सात के पाड़ा में पैंतीस पाँच बार में आता है तो पाँच दिया पंद्रह एक्स हो जाएगा, और ये माइनस में क्या हो जाएगा बच्चों, पाँच सत्ते पैंतीस यानी ये चौदह एक्स हो जाएगा। देखिए पाँच के पाड़े में पैंतीस सात बार में आता है ना, तो सात दूनी चौदह एक्स, ठीक है, और ये फिर बराबर हो जाएगा बारह, हो जाएगा ना बारह। तो अब देखिए पंद्रह में से चौदह घटाइएगा तो केवल एक्स ही बचेगा, एक्स बटा पैंतीस इज इक्वल टू बारह, तो एक्स बराबर बारह गुने पैंतीस कीजिए तो कितना आ रहा है। तो बच्चों अब क्या एक काम ना कीजिए, इसको गुना कर दीजिए, बारह में पैंतीस से गुना कीजिए कितना आएगा, बारह में पैंतीस से गुना कीजिए तो हाँ दोस्तों बारह में पैंतीस से गुना कीजिएगा तो कितना आएगा, चार सौ बीस आएगा, ठीक है। तो x बराबर चार सौ बीस लिख सकता हूँ। तो अभी तक तो यहाँ से यहाँ तक सॉल्व सॉल्व हुआ था। अब बोल रहा है उस संख्या का साठ प्रतिशत ज्ञात कीजिए, यानी ये जो संख्या निकल कर आई है ना इसका साठ प्रतिशत, तो साठ प्रतिशत हटाइएगा तो बट्टा में सौ आ जाएगा, एक जीरो से एक जीरो, फिर ये एक जीरो से एक जीरो काट दीजिए तो बयालीस छक्के कितना हो जाएगा, यानी छः दूनी बारह, छः चौके चौबीस और एक पच्चीस, दो सौ बावन। तो दो सौ बावन जो है वो संख्या होगी, समझ रहे हो। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए प्यारे बच्चों अगला टाइप है परीक्षा में फेल और पास पर आधारित प्रश्न। इस टाइप से भी काफ़ी क्वेश्चंस पूछे गए हैं। देखिए जितने भी टाइप्स में करवा रहा हूँ ना, आप लोग एक बार जाकर अपना प्रीवियस पेपर देख लीजिएगा, अगर है तो प्रीवियस पेपर देख लीजिएगा, इस टाइप के क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको। और बच्चों नहीं है आपके पास प्रीवियस पेपर तो आप लोग आप लोग जो है मेरी मदद से भी प्रीवियस पेपर खरीद सकते हैं, यानी आपको पीडीएफ के रूप में मैं आपको 2010 से 2020 तक का पेपर दे सकता हूँ। ठीक है, इसके लिए आपको, इसके लिए बच्चों आपको केवल जो है फिफ्टी रुपये का चार्ज करना होगा। ठीक है, हाँ फिफ्टी रुपये का चार्ज करना होगा। यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो आप लोग जो है eight eight zero nine eight zero double two double eight इस नंबर पे कांटेक्ट कीजिएगा, आपको पूरा पीडीएफ जो है दे दूंगा मैं पैरामेडिकल का प्रीवियस ईयर का। ठीक है, तो चलिए बच्चों क्वेश्चन है, टाइप है परीक्षा में पास और फेल पर, परीक्षा में फेल और पास पर आधारित प्रश्न है। तो किसी परीक्षा में साठ प्रतिशत विद्यार्थी गणित में, सत्तर प्रतिशत विद्यार्थी अंग्रेजी में और पचास प्रतिशत विद्यार्थी दोनों में उत्तीर्ण हुए, तो बताइए कुल कितने प्रतिशत विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए। उत्तीर्ण का मतलब समझते हो, एक होता है उत्तीर्ण, ध्यान से समझना बच्चों, एक होता है उत्तीर्ण, इसका मतलब होता है पास, ठीक है, और अनुत्तीर्ण का मतलब क्या होता है फेल। ये आप लोग जानते होंगे, आप लोग में से काफ़ी बच्चे जानते होंगे ये चीज़, ठीक है। तो एक परीक्षा होता है जिसमें साठ प्रतिशत, देखो ऐसे क्वेश्चन को ना, इस टाइप का जो क्वेश्चन होगा इसको वेन डायग्राम से बनाना। वेन डायग्राम जब भी परीक्षा में पास और फेल से आधारित प्रश्न पूछेगा, परीक्षा में फेल और पास से आधारित प्रश्न आएगा और बोलेगा कि इतने प्रतिशत विद्यार्थी इतना में गणित में अंग्रेजी में फेल हो जाते हैं, पास हो जाते हैं, तो फेल होने की संख्या, पास होने की संख्या, ये सब अगर क्वेश्चन का लैंग्वेज कुछ इस तरह का रहेगा तो इसको वेन डायग्राम से बनाइएगा। कैसे बनाना है देखिए, तो कोई परीक्षा है जिसमें साठ प्रतिशत विद्यार्थी गणित में, तो कोई परीक्षा है मैथ का, मैथ का एग्जाम है, उसमें साठ प्रतिशत विद्यार्थी गणित में, कोई परीक्षा है उसमें साठ प्रतिशत विद्यार्थी मैथ में, आगे बढ़िए सत्तर प्रतिशत विद्यार्थी अंग्रेजी में। तो अब ये अगला जो डायग्राम बनाइएगा ना, थोड़ा सा सटा दीजिएगा, इसमें कुछ भाग इसमें भी आना चाहिए। क्यों आना चाहिए ये मैं बताऊंगा। तो सत्तर प्रतिशत विद्यार्थी अंग्रेजी में, यानी इंग्लिश में कितना, सत्तर प्रतिशत विद्यार्थी। अब बोल रहा है कि पचास प्रतिशत विद्यार्थी दोनों में उत्तीर्ण हुए। अब दोनों में कहने का मतलब इन दोनों के बीच का कुछ ना कुछ कॉमन होना चाहिए ना, तो इसीलिए हम लोगों ने इसको और इसको आपस में सटा दिया था, मिला दिया था, क्योंकि ये चीज़ जो देख रहे हो ना, ये मैं जो बना रहा हूँ ये कॉमन है, तो इसमें यानी दोनों में है ना, तो पचास प्रतिशत विद्यार्थी दोनों में उत्तीर्ण हुए। देखिए किसी परीक्षा में, किसी परीक्षा में साठ प्रतिशत विद्यार्थी मैथ में उत्तीर्ण होते हैं, ये क्या है, उत्तीर्ण है, पास होते हैं। साठ प्रतिशत विद्यार्थी मैथ में उत्तीर्ण हुए। इंग्लिश में कितना, सत्तर प्रतिशत बच्चे उत्तीर्ण हुए, और दोनों विषयों में, दोनों विषयों में कितना? पचास प्रतिशत विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए। यानी ये भी उत्तीर्ण, ये भी, यानी देखिए ये भी उत्तीर्ण है, ये भी उत्तीर्ण है, ये भी उत्तीर्ण है, सब पास ही है। तो अब क्या करना है आपको, ये साठ देख रहे हो, ये साठ और सत्तर, इन दोनों को जोड़ दो, साठ प्लस सत्तर, दोनों को जोड़ोगे कितना आएगा? एक सौ तीस आएगा, एक सौ तीस प्रतिशत आएगा ना। साठ प्रतिशत प्लस सत्तर प्रतिशत, दोनों को जोड़िएगा एक सौ तीस प्रतिशत आएगा। अब एक सौ तीस प्रतिशत में आपको ये जो है ना कॉमन वाला दोनों में, इसको घटा लेना है। तो एक सौ तीस प्रतिशत में घटा लीजिए पचास प्रतिशत को, एक सौ तीस प्रतिशत में घटाना है आपको पचास प्रतिशत को, तो कितना आ जाएगा? अस्सी प्रतिशत आएगा, अस्सी प्रतिशत आएगा। तो बच्चों ये अभी हम लोग क्या देख रहे थे, उत्तीर्ण है, उत्तीर्ण है, उत्तीर्ण है, ये सब उत्तीर्ण है, तो ये अस्सी प्रतिशत जो आया ये भी उत्तीर्ण ही होगा। तो अब आप बताओ इस परीक्षा में उत्तीर्ण कितना विद्यार्थी हुआ, तो अस्सी प्रतिशत हुआ। समझ में आया? तो यही क्वेश्चन पूछा था कि बताइए कुल कितने प्रतिशत विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए, तो उत्तीर्ण कितने हुए, अस्सी प्रतिशत हुए। अगर अनुत्तीर्ण पूछता तो क्या बोलते बताओ? अनुत्तीर्ण पूछता, मैंने बताया था ना कि आपके एग्जाम्स में, किसी के भी एग्जाम्स में जो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट होते हैं वो सौ परसेंट प्रेजेंट होते हैं। तो सौ परसेंट प्रेजेंट होते हैं यानी एग्जाम देते हैं। तो भाई सौ परसेंट जब एग्जाम दिए उसमें से अस्सी प्रतिशत बच्चा उत्तीर्ण हो गया, पास हो गया, तो अनुत्तीर्ण कितना हुआ होगा? अगर क्वेश्चन में पूछता कि अनुत्तीर्ण बताइए तो क्या जवाब देते? बीस प्रतिशत बोलते आप लोग। आ रहा है समझ में? चलिए अगले क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन है, देखिए अगर जिन विद्यार्थियों को दिक्कत हो रहा है समझने में वो वीडियो को फिर से फिर से देख लीजिएगा, क्लियर हो जाएंगी चीज़ें, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन के माध्यम से समझना है फिर से, जिनको समझने में दिक्कत हुआ है वो बच्चे फिर से समझेंगे। क्वेश्चन है, एक परीक्षा में हिंदी में 40 प्रतिशत, संस्कृत में 25 प्रतिशत और दोनों विषयों में 20 प्रतिशत विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हुए, तो बताइए कुल कितने प्रतिशत विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए। यानी हिंदी में देखो, हिंदी में 40 प्रतिशत बात हुआ है, ठीक है। एक मिनट इसको अच्छे से बना लेते हैं। तो हिंदी में बच्चों 40 प्रतिशत विद्यार्थी, संस्कृत में 25 प्रतिशत विद्यार्थी, इसको सटा देना है, सटा कर बनाना है। तो संस्कृत में 25 प्रतिशत विद्यार्थी और दोनों विषयों में, दोनों मतलब इसमें भी आना चाहिए, इसमें भी आना चाहिए, ये चीज़ कॉमन है, समझ रहे हो ना, ये चीज़ कॉमन है। तो दोनों विषयों में 20 प्रतिशत विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हुए, यानी हिंदी में भी 40 प्रतिशत अनुत्तीर्ण होते हैं विद्यार्थी, होते हैं ना, हिंदी में 40 प्रतिशत विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हुए और संस्कृत में भी 25 प्रतिशत विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हुए, यानी फेल हुए।
और दोनों विषयों में 20 प्रतिशत विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हुए। ठीक है, तो मैं क्या बताया, इसके बाद क्या करना है आपको, ये 40 में ये 25 को जोड़ दीजिए, तो 40 प्लस 25 जोड़िएगा कितना आ जाएगा, पैंसठ प्रतिशत आया ना। अब इस पैंसठ प्रतिशत को बच्चों घटा लीजिएगा किसमें, इस बीस से, तो कितना आ जाएगा, पैंसठ में बीस प्रतिशत को घटाइए तो कितना आ जाएगा, ये पैंतालीस प्रतिशत आ जाएगा। आएगा ना पैंतालीस प्रतिशत, बोल दीजिए तो जी हाँ पैंतालीस प्रतिशत आ गया। अभी पैंतालीस प्रतिशत आया तो क्या आया, अनुत्तीर्ण ही आया होगा ना, क्योंकि अनुत्तीर्ण का ही बात हो रहा है। तो पैंतालीस परसेंट बच्चे जो हैं क्या हुए, अनुत्तीर्ण हुए। अनुत्तीर्ण अगर पूछे कोई फेल कितना हुआ है बच्चा, तो पैंतालीस प्रतिशत हुआ है। तो पास कितना हुआ होगा, उत्तीर्ण कितना हुआ होगा, बताइए। पूछा है कि बताइए कुल कितने प्रतिशत विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए, तो उत्तीर्ण कितने हुए होंगे, पचपन प्रतिशत हुए होंगे। क्यों? क्योंकि किसी भी एग्जाम में सौ परसेंट विद्यार्थी प्रेजेंट होते हैं, परीक्षा देते हैं, तो सौ परसेंट में से यदि पैंतालीस प्रतिशत अनुत्तीर्ण हो गए, फेल हो गए, तो पचपन प्रतिशत पास हुए होंगे। सौ में से घटा लीजिए, सौ में से पैंतालीस को घटा लीजिएगा, पचपन प्रतिशत आ जाएगा। गॉट it, समझ में आ रहा है ना बच्चों? चलिए अगले क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन है, और देखिए ये भी जो क्वेश्चन है ना, परीक्षा में पास और फेल पर आधारित है, ठीक है। तो अभी जो हम लोगों ने टाइप देखा था वो टाइप ए कर दीजिएगा और ये टाइप बी कर दीजिएगा। बहुत क्वेश्चन आते हैं ऐसे क्वेश्चन, ठीक है। तो क्वेश्चन है, किसी परीक्षा में राम तीस प्रतिशत अंक प्राप्त करके तीस अंकों से फेल हो जाता है, जबकि शाम पैंतीस प्रतिशत अंक प्राप्त करके अस्सी अंकों से फेल हो जाता है। तो परीक्षा का पूर्णांक ज्ञात कीजिए, यानी टोटल नंबर ऑफ मार्क्स कितना था उस एग्जाम में, वो आपको ज्ञात करना है। तो परीक्षा का पूर्णांक क्या है, इसको हम लोग हंड्रेड परसेंट मान लेते हैं, ठीक है, हंड्रेड परसेंट मान लेते हैं। अब देखिए राम नाम का एक लड़का है और एक श्याम नाम का लड़का है, दो लड़के की बात हुई है, राम और श्याम का। तो राम जो है ना तीस प्रतिशत बोल रहा है कि राम तीस प्रतिशत अंक प्राप्त करके तीस अंकों से फेल हो जाता है, तो फेल हो जाता है तो माइनस तीस कर देना है, ठीक है। और बराबर में अब आ जाइए शाम के बारे में, तो शाम पैंतीस प्रतिशत अंक प्राप्त करता है और अस्सी अंकों से फेल हो जाता है, यानी ये माइनस ये भी अस्सी हो जाएगा। बस सॉल्व कर दीजिए। तो तीस प्रतिशत और ये क्या है पैंतीस प्रतिशत है, तो ये पैंतीस प्रतिशत प्लस में इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, तो तीस माइनस पैंतीस कितना हो जाएगा पाँच प्रतिशत, माइनस पाँच प्रतिशत होगा, होगा ना भाई। तीस में से माइनस पैंतीस को घटाइएगा तो माइनस पाँच होगा, प्रतिशत है तो प्रतिशत लगा दीजिएगा। और बराबर में अब देखिए ये क्या है माइनस अस्सी है, ये क्या है माइनस तीस है, तो ये माइनस तीस को उधर ले जाओगे तो ये प्लस तीस हो जाएगा, तो माइनस अस्सी प्लस तीस कितना हो जाएगा, ये माइनस पचास हो जाएगा। तो देखिए माइनस से माइनस खत्म, तो एक प्रतिशत बराबर कितना आ जाएगा? पचास बटा पाँच, यानी दस। काटिएगा तो दस बार में चला जाएगा। तो आप ही बताइए परीक्षा का पूर्णांक क्या रहा होगा? परीक्षा का पूर्णांक सौ प्रतिशत माने हो सौ, और एक प्रतिशत का वैल्यू कितना निकला है? दस। तो आप ही बताओ एक हज़ार, एक हज़ार कि वो एक हज़ार नंबर का वो परीक्षा हुआ होगा। आ रहा है समझ में? बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बन जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आज की इस क्लास में इतना ही रहने देता हूँ। ये पार्ट वन रहेगा ये मेरा वीडियो, और पार्ट टू में और भी जो टाइप्स बचे हैं मैं उन सबको भी कंप्लीट करवा दूंगा, ठीक है। यानी दस टाइप और बच रहे हैं। तो यदि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो, यदि आप पार्ट टू भी चाहते हो, यदि आप सभी बच्चे पार्ट टू भी चाहते हो, तो प्लीज़ सभी से रिक्वेस्ट है आप लोग अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। यदि मेरा पढ़ाया हुआ परसेंटेज आप लोग को समझ में आ रहा है और आप लोग यदि बोलिएगा कि पार्ट टू मैं कंटिन्यू करूं तो मैं पार्ट टू भी कंटिन्यू करूंगा। ओके दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।